देखिए अभी कुछ चीज़ें जो है इस आईसी के बाहर हैं जिसे हम कुछ बता भी सकते हैं, और जो समय इस समय आ रहा है, अब तो सॉफ्टवेयर में सारी चीज़ें हो जाएंगी कि आप सिर्फ उसके रिस्पांस को देख पाएंगे या उसके रिस्पांस को ही बता पाएंगे, जो कि एक्चुअली प्रोडक्ट में देखने को मिलेगा, आप जो भी टेक्नोलॉजी होगी। तो ये सारी चीज़ें हमारी कहीं मतलब बेकार नहीं जाएंगी। ये एक स्मार्ट, एक स्मार्टनेस सा होता है नॉलेज का, जो कि अपना एक नेक्स्ट स्टेप लेता है। तो आपको यहाँ पे बता दें कि जैसे हमने कल बताया ये इसके बारे में, यहाँ पे दो चीज़ें देखिए उस सर्किट में और इस सर्किट में डिफरेंस हुई हैं। एक ये जो यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ, एक ये जो है कल हमने बताया था, जैसा कि अक्सर हम बैकलाइट को चेंज करते हैं, यानी जब किसी मदरबोर्ड में प्रॉब्लम होता है बैकलाइट से रिलेटेड, जब ड्राइवर हम चेंज करते हैं पूरा, तो उसमें जो वायर आते हैं, फोर वायर यानी चार तार निकलते हैं, जिसमें से प्लस माइनस और जो है एनेबल और एक एडजस्ट पॉइंट होता है, ठीक है, जिसमें कहीं कहीं डीमिंग लिखा होता है, डीमर लिखा होता है, जो भी जिस भाषा में हो। देखिए इस पॉइंट को आप जब समझेंगे, जैसे हमने कल दिखाया था कि ये यहाँ पे एनसी मोड में छोड़ा गया है, ये, ये मोड जो है यहाँ जैसे देखेंगे ये फीडबैक से जुड़ा हुआ है पिन नंबर पाँच, ये पिन नंबर चार है, ये जो सी एस पिन है, सी एस का मतलब हुआ करंट सेंसिंग, करंट सेंसिंग इसके सोर्स से यहाँ पे सेंस हो रहा है, और ये सोर्स जो है यहाँ से ग्राउंड से ये भी कनेक्ट है, तो यानी यहाँ की और यहाँ की जो सेंसिंग है करंट की, वो यहाँ पे इस पिन नंबर फोर पे सेंस हो रहा है, ठीक है। अब ये फीडबैक यहाँ पे एक पिन है, फीडबैक मतलब जो भी करंट के फीडबैक हैं यहाँ पिन नंबर फाइव पे सेंस हो रहे हैं, जो कि इंटरनली ये जो है दोनों पिनों का जो कंट्रोलिंग है इस गेट को कंट्रोल करने का काम करेंगे, यानी इसी दोनों के अनुसार ये जो है इसका गेट का ये दोनों सेंसर का है, सेंसर का काम करेंगे, करंट को भी सेंस करेंगे और करंट के फीडबैक को भी लेंगे। तो दोनों के जो बीच में रेजिस्टेंस यहाँ पर देखें लगा हुआ है, ये दोनों के डिफरेंस को मैनेज करेगा फीडबैक। और यही फीडबैक पे पिन नंबर फाइव पे देखेंगे यहाँ से भी फीडबैक लिया गया है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आईसी जो भी डिज़ाइन होती है बाद बाद में जब ये और यानी इसके नेक्स्ट जब डेवलप होती है तो आईसी में भी जो है स्मार्टनेस आता है, वो अपने नंबर को या अपग्रेडिंग करके जो है बाद में नेक्स्ट अपग्रेड जब होता है तो आईसी भी चेंज हो जाती है। जैसे इस समय ये बाहर यूज किया गया यानी इसे स्मार्ट बनाने के लिए, तो बाद में आईसी भी जो कंपनियां होती हैं इसको अंदर कर देंगी, यानी जो अब ये बाहर था इसका भी ज़रूरत नहीं लगेगा, ये जो चीज़ें बाहर हैं इसको भी इसी आईसी के अंदर हो जाएगा। लेकिन पहले जो नेक्स्ट लेवल पे डिज़ाइन होती है वो उसी के अनुसार जो है उसे डिज़ाइन किया जाता है। तो कहने का मतलब ये कि स्मार्टनेस बनाने के लिए ये सारी चीज़ें जो है की जाती हैं। अब इसके काम के बारे में समझें, जैसे हम इसे कैंसिल कर देते हैं, जो एडजस्ट वाला पॉइंट है, केवल एनेबल काम में लेते हैं, प्लस माइनस काम में लेते हैं। अब इसका काम देखें क्या है। इसका काम जैसे किसी पिक्चर में या किसी इमेज में जब पिक्चर पे जो यानी जो हमारा पैनल पे इमेज बनता है या पिक्चर बनता है, तो वहाँ पर देखिए कभी-कभी डार्क पोजीशन आता है या कभी लाइटेड, यानी हाईलाइट का पिक्चर दिखाई देता है, सफ़ेद अधिक होता है या कभी डार्कनेस अधिक होता है। उस डार्क लेवल और वाइट लेवल को मैनेज करने के लिए यहाँ पर देखिए ये जो ट्रांजिस्टर यूज किया गया है फाइव डी वाला, यहाँ पे ये उस पॉइंट उस सिस्टम से जुड़ता है, उस सीपीयू से जुड़ता है जिसमें ये उसमें जो सीपीयू में उसको जो मैनेज करने के लिए पिक्चर को बनाया गया है, सिंक से वो रीड करता है सीपीयू आईसी। और सिंक कहाँ से जनरेट होता है? सिंक हमारा जो आरजीबी के साथ में आता है पिक्चर के साथ में, तो वहीं से ये क्लियर होता है कि हमारे जो ब्लैक और वो सॉरी ब्लैक और वाइट का जो लेवल है आरजीबी के द्वारा ही जो है सारी चीज़ें बनती हैं। उसी चीज़ को मैनेज करने के लिए वहाँ जो मिली वोल्टेज के रूप में वो यहाँ पे इस वोल्टेज को यानी एक्टिव करता है यहाँ पे, यानी ये तुरंत जैसे यहाँ पे आएगा पॉजिटिव या नेगेटिव जो भी जिस हिसाब से डिज़ाइन किया गया है वो यहाँ पे आएगा और ये ट्रांजिस्टर उस समय एक्ट करेगा। तो ये अपने एक्शन में आने के बाद यहाँ पे जो है ये वोल्टेज देगा, जो वोल्टेज आ रहा है। तो ये क्या होगा, यहाँ पे वोल्टेज में डिफरेंस होगा, चाहे माइनस चाहे प्लस जो भी मिली वोल्ट में है, तो वो इस फीडबैक पे डिफरेंस होगा। जैसे इस समय 0.29 है, अब ये डिफरेंसेज इसको इफेक्ट करेगा, ये गेट पे, गेट को निकलने वाला जो दो नंबर पिन से गेट पे निकलने वाला पल्स जो है, इसके ड्यूटी साइकिल को कंट्रोल करेगा। इसको कंट्रोल करेगा तो इसके वोल्टेज कंट्रोल होंगे, इसके वोल्टेज कंट्रोल होंगे तो ये यहाँ पे लाइट जो है कंट्रोल होगी, यानी जो पहले ज़्यादा आ रहा था तो उसे कम करेगा, अगर कम आ रहा है तो उसे ज़्यादा करेगा। ये ऑटोमेटिकली तरीके से यहाँ से होगा ये, इसलिए पिक्चर परफेक्ट दिखाई देगा। आप देखते होंगे जिसमें ये यूज किया गया होता है और जो हमारी स्टैंडर्ड जितनी कंपनियां हैं वहाँ पे इसको यूज करते हैं, क्योंकि इसके लाइट को ऑपरेट करने यहाँ से मान लीजिए फिक्स कर दिया गया, अब ये कांस्टेंट हो गया, लेकिन अगर पिक्चर के अनुसार इसको मैनेज करना है तो इसको हमको कनेक्शन करना ज़रूरी होता है। अगर इसको हम डिसकनेक्ट कर देंगे तो पिक्चर की क्वालिटी वो चीज़ें देखने में मज़ा नहीं होता है, वो स्मार्टनेस नहीं होता है, क्योंकि आपकी आंखें वो देख नहीं पाएगी। पिक्चर के अनुसार इसके लाइट को कम या अधिक कर लेंगे, तो ये जो हम कट कर देते हैं, यहाँ पे इसका वर्किंग प्रोसेस होता है, इसको आप समझें, क्योंकि हम जब वाइट के मतलब उस स्थिति में अगर पिक्चर रहेगा तो वाइट में एक तो पहले से फिक्स है वाइट, और ये क्या होता है कि उस समय जो वहाँ से वोल्टेज आउट होता है सिस्टम आईसी से, वो यहाँ पे आकर इसको और डाउन कर देता है। तो डाउन जैसे इसकी लाइट को डाउन किया तो आपका जो उस पर पिक्चर पे आ रही लाइट वो और तेज़ नहीं होगा, वो उसी के अनुसार मैनेज हो जाएगा। ये कि ये एक लिमिट में जो है आपके वाइट और ब्लैक लेवल को मेंटेन रखने का काम करता है ये। अब हम आते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे जो एक और ट्रांजिस्टर बढ़ाया गया है, जो जैसा कि कल वाले सर्किट में ये नहीं था, ये इसी में से हमने निकाला है कम्बो बोर्ड से। यानी अपने ही आँख के सुरक्षा के लिए ये सारे सिस्टम डिज़ाइन होते हैं कि कैसे पिक्चर की फीलिंग हो जो कि हमको एक अच्छा अनुभव फील कराए। और वो अनुभव कौन सा फील कराता है? लाइट, बैक लाइट। तो ये लाइट का बहुत बड़ा इफेक्ट है, इसलिए हमने इस सर्किट की डिज़ाइन को समझाने का जो प्रयास किया है। अभी देखिए इसके गेट की जो या इस मॉसफेट की सेफ्टी के लिए स्विचिंग को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे सी एच से जोड़ा गया है दस ओम के रेजिस्टेंस के द्वारा, यानी टेन ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है यहाँ पे। अब ये जो इसका कलेक्टर है, ये यहाँ पे बेस और एमीटर, ये तीन सौ ओम एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है जो गेट पे जा रहा है। अब ये ये यहाँ से अगर अधिक आउट हुआ तो इस गेट पे, यानी यहाँ पे जो मिल रहा वोल्टेज है, ये क्या होगा, यहाँ से इसको आउट करेगा कलेक्टर से, ठीक है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है तीन सौ ओम का, ये आउट करेगा यहाँ कलेक्टर से, ये जाएगा पिन नंबर चार पे, सी एस पिन पे। तो ये जो भी यहाँ से आउट हो रहा, अगर ओवर वोल्टेज हो गया गेट का, अचानक रिपल्स आ गया, तो ये क्या करेगा, तुरंत इसको जो है से कंट्रोल कर लेगा। यानी जो यहाँ पे जैसे ही इसकी करंट की कंट्रोलिंग यहाँ पे सेंस हो रही है, तो ऐसे यहाँ पे जो अधिक बनेगा उसे फिर तुरंत रिवर्स कंट्रोल कर लेगा, जिससे गेट फिर से दोबारा अपने सही फॉर्म में आ जाएगा। तो इसी तरीके से ये अपने जो है काम करता है ये आईसी। तो कल हमने जो है इस दो चीज़ों के जो डिफरेंस था, एक ये था और एक ये था कि जो कल हम नहीं बता पाए थे, तो इसे हम यहाँ पे बताने का काम किए हैं। कि जो स्मार्ट फंक्शन है इसे जानना बहुत ज़रूरी होता है। ये कोई भी प्रोडक्ट है, क्योंकि इस समय आने वाले समय जो इस समय चल भी रहा है, ये हमारे लिए एक जितने भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हैं सब एक स्मार्ट के रूप में आएंगे और ये सब में इसी का इस्तेमाल किया गया। जो हमारे माइंड में जैसे इसकी डायग्राम हम बनाते हैं, तो ये हम बनाते नहीं, ये मेरे द्वारा बन जाता है। और ये जो मैं बता रहा हूँ ये मैं बता, बताता नहीं, मेरे द्वारा ये बताया जा रहा है। मैं ही अपने आप को एक माध्यम जानता हूँ, इससे आगे मैं अपने आप को कुछ भी नहीं जानता। पिन के रूप में आउट होगा या कनेक्शन के रूप में, तब भी हम जो है बिना कोई भी कंपोनेंट देखे भी इस चीज़ को जान सकते हैं कि इसको यहाँ से ये सप्लाई मिल रही है और ये जहाँ से जुड़ा हुआ है ये ना मिले तो इस यहाँ पे इसकी एक्टिविटी क्या होगी।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।